हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग देखिए आज की वीडियो का टॉपिक जो है वह हम अपने प्लांट से ग्रों करें तो कैसे होते हैं उस पिक के उपर है यह देखिए मेरे में लेट किसी चीज़ की पैकिंग है यह देखिए जिसको मैंने टेप से जोड़के इसका बॉक्स ब तो यह मेरा एक टूटी हुई थी तो मैंने उसका भी इस्तमाल किया है कितने सुन्दर लग रहे हैं पूल कुछ कलर के इसमें नहीं खिले हुए हैं भी तीन चार कलर के लगे हुए हैं तो यह अटैची है और इसका यह दूसरा पार्ट जो है इसमें मेरी रेंडीली लगी हु रेंडीली का कितना खुबसूरत भूल है और एक बॉक्स ही है मैंने दो बनाए एक में यलो कलर के लगा रहे हैं और एक में मॉस रोज और यह देखिए यह तो बहुत ही छोटा सा है यह भी किसी चिश्की पैकिंग है कितना पतला सा है लेकिन इसमें मेरे अच्छे से खिल आते हैं मॉस रोज यह भी तीन-ची mark लग पाया उएं मेर लोगा हुए तो ने फिए मेरे चाड की आखिल है और दों लिए नलगा हुआ है कि बॉटर हैं के फूल देख्याला में सबलें इक पशास लगाए नहीं अब कहिए मंदिर जाती थी वह वाली है यह आप सासुमा तो आने लेकिन यह बास्केट है इसमें भी मैंने यह मॉस्रोस ग्रो कर रखे हैं और यह खिल रहे हैं यह देखिए थर्मा कोल यह भी मैंने दो पाइट चोड़ के और इसमें परस्लीन लगा रखे हैं अपनी जाड़ों में मैं करें हैं इसलिते हैं अपने जाड़ों में आपके साथ कई शीयर किया की ओपने इसमें कपड़ा लगा करें मैंने परस्लीन ग्रो किये यह बोटन के परब और प्र से मेरी चोटी सी बास्किट है कि देखिए कितने सारे मौस्रोस के लिए यह थे यह दो डपे जो हैं इसमें मॉस रोज और एक में अपनी क्राइशंतिमम की कटिंग लगा रखी है यह हो गई है अब गम्लों में लगाने लाइक तो मैं अब इसको गम्लों में शिफ्ट करूँगी इसमें तीन चार कटिंग लगाई थी मैंने खुब अच्छे से हो गई है इ यह भी इस डपे में लगी है एक फिर से यह थर्मकूल आप भी अपने इस तरीके से ग्रो कर सकते हैं वेकार चीजों में वेस्ट मैटीरियल में यह सब्जी की पास्किट है जो फराब जाती है उसमें ऐसा कपड़ा लगा कर सकते हैं इसको यूज यह देखी बोटल में यह यह मेरे कितने अच्छे से चल लए हैं मौस रोड यह मैंने देख हैंगिंग की तरह टांग दिया है तो बोटल बना दिये इसको और यह इस तरीके से पेंट की बाल्टी है छोटी सी जिसमें मेरा यह विन का जो है मैंने ग्रो कर रखा है और यह नमकीन का पैकिट है इसमें की देखिए यह जो बोटम में लगके आई ती Whew मैंने इसमें और यह मिरा वैरेट कितने फूल के लेंए इसमें देखिए और यह एक मेरी जो भटी में छेद हो गया था-दोड़िकी बाल्टी है इसमें मैंने ग्रो कर रहा है और यह बहुत ही जादे फिल्वावरिंग करता यह देखिए मेरी washing machine की packing आई जो उसकी बॉटम में लगके आई थी तो मैंने इसमें अपनी क्रेश्ट में की cutting grow करी हुई है यह देखिए सब grow हो गई है और यह मेरी petunia की Mexican petunia की cutting flowering किये जा रही है और यह इतनी से मिट्टी में लगी हुए जरासी मिट्टी है इसमें और यह कितने अच्छे से इसमें देखिए कितनी सारी बर्ड्स आई हुई है और कितना सुंदर फ्लॉवर इसका पिटूनिया का और यह देखिए मेरी अपराजिता यह टाइट के पैकिंग में है बैग में और कितने अच्छे से चल रही है इसमें पैसे नहीं है कि पॉट नहीं है आपके पास तो आप अपना प्लांट ग्रोनी कर सकतें यह देखिए म फ्लॉवर आ रही हैं यह चोटे चोटे से डबबा यह देखिए जो हम लोगाते हैं उसमें हम घ्रों कर सकते यह देखिए तो मैंने उसका भी उस्किया है तो हम इस तरीके की चीजें जो हैं हम गार्डनस को बहुत सारी प्लांटरस की जरूवत होती है तो इस तरीके की चीजें भी हम लोग यूज कर सकते हैं यह देखी तरन माद कि अच्छे से चल रही ही और यह मेरी काननी में आपको सारी हुप कर रहा है बार्ङ बहुत क्यारां लग रहा है और यह एक मेरी बालती में ही और यह मेरा हुंस वाँबिया यह कि यह लंबा भारत हो गया है तो इसलिए मेने इसको एक बाज के सारे रोक रखा है और यह देखिए मेरी यह वाली यह प्लावरीम है एकनली है इसमे फ्लावरिंग में हो रही है और यह देखिए कितने अच्छे से चल रहा है अब इसमें अक्टूबर नौंबर में फ्लावरिंग होगी तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी यह देखिए मेरे छोटे-छोटे जो रसमलाई वाले और सब्जी वाले ओनलाइन जो हम लोग मंगाते हैं उसमें मैंने मौस्रोज ग्रो किया हुआ है मौस्रोज पर्सलीन और जो शोपीस था उसकी उसका यह पॉट है और मैंने इसमें भी ग्रो कर दी पर्सलीन इसमें भी वच्छे फ्लावर आ रहे हैं यह देखिए सब मेरा वेस्ट मैटेरियल में ग्रो किया हुआ है तो फ्रेंड्स आप लोग भी इस तरीके से यूज कर सकते हैं अपने वेस्ट मैटेरियल को और अपने गार्डन में फ्लावर कर सकते हैं फूप सारे फ्लावर खिला सकते हैं तो किसी भी चीज में आप ग्रो कर सकते हैं किसी भी चीज को वेस्ट मत होने दीचे और अपने गार्डन में फ्लावर के लाके उसे सुन्दर बनाईए तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो फ्रेंड्स तो उसको लाइक और शेयर करिए और कमेंट करिए और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजे तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई